नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है। देखिए दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं यहाँ पर जैसे कि गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है नई पेंशन स्कीम जिसका नाम है UPS, लेकिन हम यहाँ बात करने वाले हैं OPS, UPS, NPS तीनों में सबसे बेहतर आपके लिए क्या है और पूरा कैलकुलेशन के साथ में बात करेंगे आपको किसमें ज्यादा पैसा मिल सकता है और क्या आपको चूज करना चाहिए। ये UPS है, इसमें आपको क्या फायदा है, तो क्योंकि फायदे और नुकसान सबकी बात करने वाले, तो ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल कंप्लीटली, अगर आप किसी भी जॉब में हैं, आपके लिए अगर इन तीनों में से कोई स्कीम का फायदा चाहिए तो क्या आपको लेना चाहिए, इसका जवाब आपको यहाँ पर मिल जाएगा आसानी से। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें एक बहुत सिंपल चीज, तो जैसे कि आप जानते हैं OPS, old pension scheme. अब इस स्कीम की तो डिमांड हर कोई कर रहा है, ऐसा कोई एम्प्लॉय नहीं है जो इस स्कीम को नहीं लेना चाह रहा है, क्योंकि सबसे पहली चीज OPS के अंदर आपकी सैलरी का एक भी हिस्सा नहीं कट होता था और टोटल पैसा आपका आपको मिलता था और साथ ही साथ आपको पेंशन मिलती थी, ग्रेचुटी मिलती। तो इसलिए सबसे इंपोर्टेंट ये OPS, लेकिन OPS तो आपको मिल ही नहीं रहा है अब। तो फिलहाल सबसे बेस्ट की हम बात करें तो सिंपल शब्दों में हम कह सकते हैं ये OPS सबसे बेस्ट है, लेकिन इसको गवर्नमेंट लागू नहीं करने वाली है, ये भी तय है। और एक चीज आपको दोस्तों बताई जाए तो आप यहां पर यह भी समझ सकते हैं, जैसे कि बहुत सारे लोगों का मतलब है कि NPS से बेहतर UPS, तो उसका हम कंपैरिजन डिटेल में करेंगे तब आप बहुत बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। क्योंकि एक चीज अगर सिंपल शब्दों में कहें तो कोई भी नई चीज लेके आता है तो उसके अंदर कोई ना कोई एक लूप होल होता है, जिससे कि हमेशा फायदा उसका होगा जो वो स्कीम बना रहा है या फिर जो ले रहा है। लेकिन अगर लेने वाला है, अगर उसने लूप होल ढूंढ लिया तो उसका फायदा, और नहीं ढूंढ पाया तो उसका नुकसान। तो यही चीज है यहां पर। अब देखिए, अगर हम बात करें UPS की, तो UPS के अंदर आपको यहां पर कहा गया है कि अगर आप 25 साल की मिनिमम, यहां पर देखिए आप साफ-साफ लिखा है 25 साल की मिनिमम अगर आप जॉब करते हैं तो आपको लास्ट 12 महीने का जो बेसिक पे है, एवरेज बेसिक पे, ना कि डीए वगैरह मिलाकर के, सिर्फ आपका बेसिक पे। तो हम यहाँ पर जो एक एग्जांपल लेंगे वो एग्जांपल हम मान के चलेंगे ऐसा, जैसे कि आपका एक बेसिक पे 18,000 का ले लेते हैं जो कि मिनिमम के करीब ही रहता है, तो 18,000 का एक बेसिक पे ले लिया और उसके ऊपर हम कैलकुलेट करते जाएंगे। तो 18,000 अगर आपका बेसिक पे है तो यहाँ पर एक और चीज बोल दी गई है कि यहाँ पर जो आप देखेंगे तीसरी लाइन में लिखा है कि अगर आपने 10 साल की मिनिमम सर्विस दी है तो आपको 10,000 रुपए पर मंथ का मिनिमम पेंशन मिलेगा ही मिलेगा। तो अब यहाँ पर अगर हम देखें, अगर आप सिर्फ आपका माइंडसेट है कि आप सिर्फ 10 साल जॉब करने वाले हैं, देखिए एक एक पॉइंट को समझते जाइएगा। अगर आप सिर्फ 10 साल जॉब करने वाले हैं तो आपको ये पेंशन UPS एक बेस्ट ऑप्शन रहने वाला है, क्योंकि 10 साल के अंदर अभी हम कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, कैसे बेस्ट रहेगा। और अगर यहाँ पर हम देखें तो इस पेंशन में सबसे बड़ी चीज यहाँ पर ये बोली गई है कि 60% percent of pension the employee immediately before his या हेर हर। तो यहाँ पर देखें तो फैमिली के लिए जो पेंशन का अनाउंसमेंट किया गया है ये बहुत अच्छी चीज है, लेकिन यहाँ पर इसको टोटली डिस्क्राइब नहीं किया गया है। क्या अगर किसी ने आज जॉब ज्वाइन की है और after one month, six month, one year बाद उसकी डेथ हो जाती है, तब क्या ये चीज लागू होगी या फिर नहीं होगी? अगर ये चीज है तो ये इसका एक बेस्ट पॉइंट में से एक माना जाएगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं है, मिनिमम 10 साल या उसके ऊपर का ही पॉइंट ये नोट कर रहे हैं, तो फिर यहाँ पर हम इसको बेस्ट मूव नहीं कह सकते हैं। अब अगर देखें तो यहाँ पर कहा गया है कि जो इन्फ्लेशन का बेनिफिट है वो आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो मतलब जो आपका मिनिमम जो दस हजार है, तो ये दस हजार को आप मोटा मोटी मान के चल सकते हैं कि पंद्रह हजार के करीब आपकी पेंशन यहाँ पर हर महीने बैठ जाएगी, क्योंकि डीए वगैरह मिलाकर के आपको ये पेंशन मिलने वाली है। और यहाँ पर सबसे बड़ी चीज, अब आपके मन में डाउट ये है कि क्या हमें कोई भी पैसा ग्रेच्युटी के तौर पर लमसम में मिलेगा, तो वो यहाँ पर कहा गया है कि ग्रेच्युटी के तौर पर आपको मिलेगा। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी चीज है, देखिए यहाँ पर एक चीज है, आपको दिखेगा कि one upon tenth of the monthly, तो जो आप देखेंगे कि हर छह महीने पे एक बटा दस, तो दस परसेंट हिस्सा आपको उसमें मिलेगा, जो कि आपका दस परसेंट कट रहा है। तो छह महीने पर आपको एक महीने का बोनस, ऐसा कह सकते, एक महीने का बोनस नहीं मिला, एक बटा दस परसेंट आपको मिलेगा। तो अगर आप उदाहरण के लिए काउंट करें तो आप यहाँ पर दस परसेंट के हिसाब से दस बार, मतलब छह साल आप यहाँ पर लगभग लगभग मतलब पांच साल, पांच साल पैसा कटाएंगे, तब आपको एक मंथ की सैलरी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो ऐसे ही अगर आप देखें तो आप पूरे तीस साल के अंदर आपको सिर्फ छह महीने की सैलरी का बेनिफिट मिलेगा, मतलब छह महीने की सैलरी ही यहाँ पर आपको मिलने वाली है, और प्लस जो आपने पैसा दिया है वो। लेकिन यहाँ पर एक चीज और हमें क्लियर नहीं की गई है कि क्या यहाँ पर हमें इंटरेस्ट के साथ ये पैसा मिलेगा या सिंपल मिलेगा। अगर सिंपल मिलेगा तो फिर तो ये प्योर तौर पर बिल्कुल बेकार है, क्योंकि उस पैसे की तब कोई भी वैल्यू नहीं होने वाली है आज से 25 साल के बाद, मतलब हम काउंट कर लें 2050, तो 2050 में उस पैसे की कोई वैल्यू नहीं होने वाली। अब इस सब चीज को हम कैलकुलेटर के तौर पर समझने वाले हैं। देखिए अभी जो आपके लिए NPS चल रहा है, तो अगर हम देखें तो NPS के अंदर आपका, अगर मैंने जैसा कि काउंट करा अभी जब आपका सैलरी जो है अठारह हजार बेसिक पे मान लेते हैं, तो आपका जो मोटा मोटी इस समय पैसा है, देखिए वो अगर आपकी टोटल सैलरी का अमाउंट लगभग लगभग कट कितना होता है, दस परसेंट के करीब आज कट होता है और चौदह परसेंट के करीब उसमें सरकार अपना हिस्सा देती है। तो लगभग लगभग आपका पांच हजार प्लस पैसा वहां पर सरकार दे देती है, पांच हजार के करीब, और तीन हजार प्लस का करीब आपका पैसा कट जाता है। मतलब आठ से नौ हजार रुपए के करीब आपका टोटल अमाउंट वहां पर जमा हो रहा है NPS के अंदर। अगर आप उसको कैलकुलेट करेंगे, अपनी सैलरी स्लिप में देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। बहुत एक छोटा सा उदाहरण दिया है, तो अभी हम इसको नौ हजार और आठ हजार दोनों पर काउंट कर लेंगे। जैसे कि अगर हम नौ हजार पर काउंट करते हैं तो आप नौ हजार पर भी देख लीजिएगा और दस हजार पर भी देख लीजिएगा। तो आप देखिए तीस साल जो कि आपकी सैलरी का होता है, या पच्चीस साल आप जॉब करते हैं तो पच्चीस साल का काउंट करते हैं, और अगर हम देखें तो उसमें आपके लिए जो मिनिमम इंटरेस्ट के करीब है वो आपको मिल जाता है नौ परसेंट के करीब। आप मान के चल सकते हैं, रिकॉर्ड है NPS का कि नौ परसेंट के करीब, तो हमने नौ परसेंट से थोड़ा सा यहाँ पर कम काउंट कर लिया है एट पॉइंट नाइन थ्री। तो अगर जिन्होंने पच्चीस साल अपनी जॉब की है तो उनके लिए पच्चीस साल बाद कितना, एक करोड़ यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक करोड़ रुपए आपको मिलेगा। ठीक है, तब आपका क्या यहाँ पर रहने वाला है, अभी पेंशन देखेंगे इससे कैलकुलेट करके तब आपकी पेंशन कितनी रहने वाली है। अब अगर वही आपने अगर जॉब तीस साल कर ली तो यही पैसा आपको डेढ़ करोड़ के प्लस मिलने वाला है, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं डेढ़ करोड़ के प्लस, वो भी सिंपल हमने कैलकुलेट किया है, नौ परसेंट से नीचे का भी यहाँ पर रिटर्न कैलकुलेट किया है, जो कि NPS में नौ परसेंट का रिटर्न आराम से मिल जाता है। तो अब यहाँ देखें डेढ़ करोड़ मिलेगा, जिसमें से आप साठ परसेंट आप अपना पैसा निकाल सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे एक करोड़ तिरसठ लाख या एक करोड़ हम साठ लाख का ही, देखिए मोटा मोटी पैसा हम मान के चल रहे हैं, तो एक करोड़ साठ लाख का ही हम सिक्सटी परसेंट अगर कैलकुलेट कर लें तो हमारा कैलकुलेशन में आएगा कि आप लगभग छियानवे लाख रुपए यहां से निकाल सकते हैं। तो हम उसको मान के चल लेते हैं कि आपने नब्बे लाख रुपए इसमें से निकाल लिया, क्योंकि हम बहुत यहाँ पर कैलकुलेट कर रहे हैं सिंपल। तो नब्बे लाख रुपए आपको ग्रेच्युटी के तौर पर मिल गया, सिक्सटी परसेंट आपने इसका निकाला, ग्रेच्युटी के तौर पर आपको कितना मिल गया, नब्बे लाख रुपए। अब नब्बे लाख मिलने के बाद आपका यहाँ पर पैसा कितना बचेगा, जिसको हम मान लेते हैं कि मोटा मोटी हमारे पास सिर्फ साठ लाख ही बचा है, ज्यादा नहीं कैलकुलेट करते, साठ लाख और कम कर लिया, ठीक है, बिल्कुल हम बहुत निचोड़ निकालने की कोशिश कर रहे हैं। तो अगर साठ पैंसठ लाख कैलकुलेट कर लें, जैसे नाइन्टी थ्री मिल रहा था पर हम उसको नब्बे मान लिया और यहाँ पर हमारा सत्तर लाख बच रहा है तो उस तिहत्तर लाख लगभग बच रहा है, उसको हम मान लेते हैं कितना, मात्र सत्तर लाख रुपए, पैंसठ लाख रुपए मान लेते हैं, ज्यादा नहीं मानेंगे, पैंसठ लाख मान लेते हैं। अब देखिए आपको क्या है कि अगर आप पैंसठ लाख रुपए यहाँ पर आपने ले लिया तो सिक्सटी फाइव लाख आपने अगर सिर्फ सिंपल इंटरेस्ट के साथ में अगर जमा कर देंगे हर साल, आपको अगर बैंक में पैसा मिलेगा तो आठ परसेंट के करीब आप अगर आपको रिटर्न मिलेगा, जो कि अगर आप एफडी वगैरह करा देंगे बिना रिस्क वाला, कोई मार्केट में पैसा नहीं डाला, अगर मार्केट में डाल दिया तब तो बहुत बड़ा अमाउंट हो जाएगा, पर आपको कुछ नहीं, सिंपल आपने उस पैंसठ लाख को एफडी बतौर इन्वेस्ट कर दिया जो वहां पर आपको पड़ा है, नहीं सॉरी यहाँ पर थोड़ा मिस्टेक हुआ, आपको पैंसठ लाख नहीं, जो आपको नब्बे लाख मिला है उसको आपको करना है। तो नब्बे लाख आप यहाँ पर कर देंगे, नब्बे लाख आपने यहाँ पर इन्वेस्ट कर दिया सिंपल आठ परसेंट इंटरेस्ट पे, तो आपको यहाँ पर इंटरेस्ट कितना मिला है जो कि आप देख सकते हैं लगभग लगभग सात लाख रुपए मान लेते हैं, तो सात लाख रुपए आपका यहाँ पर मिल गया आपको एक साल में, ठीक है, सात लाख यहाँ आपको मिल गया। और अगर हम इसको देखें तो आपका पर मंथ का कितना सैलरी यहाँ पर बनता है, फिफ्टी एट थाउजेंड, मतलब अट्ठावन हजार आपका पेंशन मिला आपको इस पैसे से, जो कि ये नब्बे लाख है। और ये नब्बे लाख भी आपका सेफ रखा है, जब मर्जी हो आप यूज कर सकते हैं। प्लस जो आपका वहां पर तिरसठ लाख रुपए रह गया था, तो देखिए तिरसठ लाख रुपए आपका पैंसठ लाख रुपए वहां रह गया था nps के अंदर, तो उस पर वो आपके लिए जो सैलरी देंगे मतलब बतौर पेंशन, तो अगर हम उस पर भी कैलकुलेट कर रहे हैं तो आप इसको याद रखिएगा, ये अट्ठावन हजार तीन सौ तिरपन रुपए जिसको अट्ठावन हजार कैलकुलेट कर लेते हैं। और अगर पांच लाख बीस हजार का हम अगर फिर से कैलकुलेट करें तो इस पर आपको मिलेगा कितना अमाउंट हर महीने, तैतालीस हजार। अब अगर तैतालीस हजार में हम अट्ठावन हजार और प्लस कर लें तो आपको टोटल पेंशन कितना हो गया, एक लाख प्लस, एक लाख प्लस आपको पेंशन मिलेगी आप अगर इस तरीके से इन्वेस्ट रहते हैं। प्लस आपका सारा जो करोड़ में पैसा है वो टोटल का टोटल सेव है, मतलब आपके पास वो पैसा भी है और पेंशन, तो बतौर पेंशन भी आपको बहुत मिलेगा, और अगर आप इकट्ठा यूज करना चाहें तो वो भी आपको बहुत मिलेगा। लेकिन अब अगर हम इस नई पेंशन की बात करें तो यहां पर हमारी जो सैलरी अगर होगी तो हम इन्फ्लेशन के हिसाब से अगर कैलकुलेट कर लें तो जैसे कि हम अगर मोटा मोटी यहाँ पर कैलकुलेट करते हैं कि आज अगर आपको अठारह हजार रुपए आपकी बेसिक पेंशन है और उस हिसाब से कैलकुलेट करें तो दस हजार के करीब, मतलब पंद्रह हजार के करीब आपकी पेंशन बनेगी वहां पर, अगर आपका अठारह हजार बेसिक पे है इस स्कीम के हिसाब से। लेकिन अगर वही चीज हम उसको कैलकुलेट कर लेते कि वो अठारह की जगह आप जब तक रिटायर होंगे बीस साल बाद तब तक आपकी बेसिक पे चालीस हजार मान लेते हैं, तो चालीस हजार के हिसाब से आपकी चालीस की जगह साठ हजार मान लेते हैं बेसिक पे, अगर साठ हजार का मतलब आप उस समय सैलरी दो लाख रुपए के करीब उठा रहे होंगे, तब आपका साठ हजार बेसिक पे बन पाया होगा। तो अगर हम साठ हजार भी पेंशन मान लेते हैं तो इस स्कीम का हम वो निचोड़ निकालते हैं। तो साठ हजार रुपए अगर आपकी पेंशन है और साठ हजार के बाद हमारा इसमें कैलकुलेट क्या होगा, तो उसको हम कैलकुलेट कर लेते हैं। तो सिक्सटी थाउजेंड रुपीज आपका अगर बेसिक पे होगा तो उसका आपका फिफ्टी परसेंट मतलब कितना हो गया, थर्टी थाउजेंड रुपीज। साठ हजार बेसिक पे, उसका पचास परसेंट ही आपको पेंशन में देंगे। तो उसके बाद तीस परसेंट उस पर डीए लगा लेंगे हम, कितना पचास परसेंट का डीए मान लेते हैं, तो आपका कितना हुआ, मात्र जो पेंशन बनी वो बनी पैंतालीस हजार रुपए पर मंथ की। तो पैंतालीस हजार रुपए पर मंथ आपको यहाँ से पेंशन मिलेगी। मतलब अगर आपका बेसिक पे उस समय साठ हजार होगा तो इतना बड़ा हमने कैलकुलेट किया तो पैंतालीस हजार मिलेगी। मतलब आप NPS के मुकाबले यहाँ पर आधा भी पैसा नहीं उठा पा रहे हो। साथ ही साथ आपके पास यहाँ पर जो ग्रेचुटी दिख रही है ना, वो आपके पास बहुत कम होगी। मतलब बहुत मैक्सिमम आपको ग्रेचुटी मिल जाए तो वो आपको मिल पाएगी मैक्स टू मैक्स बीस लाख रुपए, मैक्स टू मैक्स बीस लाख रुपए। मतलब हम एक बेसिक आदमी का सैलरी काउंट करके लेके चल रहे हैं जिसका 18 से बीस हजार आज की डेट में है और आगे चल के वो 40 50 60 हजार का बेसिक पे उठाता होगा तब, क्योंकि ये टोटल सैलरी का 50% नहीं है, सिर्फ बेसिक पे का है। तो अब यहां पर आप समझ गए NPS हर हालत में बेहतर है, क्योंकि NPS के अंदर आपका जो पैसा है वो भी आपको इतना रिटर्न के साथ मिलेगा, साथ ही साथ आपके लिए वहां पर पेंशन भी कहीं ज्यादा मिलेगी। क्योंकि देखिए 6-7% का तो इन्फ्लेशन ही है और NPS में आपके लिए वहां पर हमने कैलकुलेट कर लिया 9% का मतलब 2% का रिटर्न तो आपको वहां एक्स्ट्रा मिल ही रहा है, तो आप वहां पर आराम से रोटी तो खा पाएंगे। लेकिन अगर इस पेंशन की बात करें तो सिर्फ ये दिखने में अच्छी लग रही है कि आपको अब 100% श्योरिटी पेंशन मिलेगी, बाकी और कुछ नहीं। लेकिन अब अगर मैंने कहा जैसे इसका भी कुछ फायदा है, तो अगर आपने सोचा है कि 10 साल ही मैं यहां पर सर्विस दूंगा, इससे ऊपर मैं नहीं करूंगा, तब आपके लिए ये थोड़ा बेनिफिट देने वाली है, क्योंकि आप NPS के अंदर 10 साल में बहुत पैसा नहीं जमा कर पाएंगे, जो कि आप खुद से समझ रहे होंगे। जैसे अगर हम देखें तो आपका नौ हजार रुपए पर मंथ के हिसाब से वहां इन्वेस्ट हो रहा था और हम अगर 10 साल का कैलकुलेट कर लेते हैं तो आपका वो पैसा टोटल हो पाएगा कितना, 17 लाख रुपए। तो 17 लाख आपको मिल पाएगा टोटल, तो इस पे आपका मामूली पेंशन बन पाएगा। क्योंकि अगर हम 17 लाख का हम लमसम अमाउंट यहाँ निकाल लेते हैं तो आपका पेंशन कितना होगा, यहाँ देख लीजिए सत्रह हजार, सत्रह लाख का आपका पेंशन बैठेगा यहाँ पर एक लाख छत्तीस हजार बना, मतलब आप कितना बारह आपको दस हजार के करीब ही पेंशन यहाँ पर मिल पाया और वहां पर आपको पेंशन मिल रहा है यहाँ पर पंद्रह हजार से भी ज्यादा का। तो मतलब ये दस साल में आपको ये फायदा देगी स्कीम। और अगर इसमें ये चीज है कि हम यहाँ पर सिक्सटी परसेंट पेंशन मिलेगी अगर डेथ हो जाती है या कोई एम्प्लॉय जैसे आज, अब अगर उसको क्लियर कर दिया जाए कि ये एक दिन के बाद लागू हो जाएगा, एक साल बाद या दस साल बाद या बीस साल बाद, तब यहां पर मैं कहूंगा इस स्कीम को आप सिक्योरिटी के लिए अपनी फैमिली का अगर आपको बहुत ज्यादा टेंशन है, आपके पास कोई बैकअप नहीं है और आपको नहीं पता कब क्या हो जाए और किसी को नहीं पता कब क्या हो जाए, तब तो ये चीज आप कह सकते हैं थोड़ा फायदा दे सकती है। तो ये दो पॉइंट हैं जो कम पीरियड में तो आपको ये बहुत फायदेमंद है। और अगर आपने पूरा सर्व किया है पच्चीस साल तीस साल, तो फिर NPS आपके लिए सबसे बेस्ट है। तो अब यहां पर आप समझ गए होंगे OPS NPS UPS में सबसे बेस्ट OPS जो कि पुराना है क्योंकि उसमें कोई पैसा आपका नहीं कट रहा था और आपको पूरा पेंशन मिल रहा था, महंगाई भत्ते के साथ में मिल रहा था। और अगर आज की डेट में देखें तो लोग इतने जागरूक हैं, जो पैसा आज आपका दस परसेंट कट रहा है उसी दस परसेंट को अगर आप एसआईपी में भी डाल देंगे तो OPS से आप बहुत फायदा उठा पाएंगे। लेकिन अगर वो नहीं है तो NPS ही सबसे बेस्ट है। लेकिन उसमें भी ये फायदा है, जब अगर ये चीज क्लियर हो जाए कि दस साल में आपको नौकरी छोड़ देना है, उसके बाद आप बिजनेस करने वाले हैं या कुछ नहीं करने वाले, तो आपके लिए UPS सबसे बेस्ट है। अब आप चूज कर पाएंगे आसानी से। और साथ ही साथ अगर इसमें यह भी चीज क्लियर हो जाए कि सिक्सटी परसेंट पहले दिन से लागू हो जाएगा या फिर नहीं, तो फिर ये भी आपके लिए बेस्ट होगा अगर आपको रिस्क नहीं लेना है तो फिर। और अगर थोड़ा सा भी रिस्क लेना है तो NPS से अच्छा कुछ भी नहीं। तो इस वीडियो में आपने समझा हर एक वो पॉइंट जो आपके लिए बहुत जरूरी था और अब आपके सारे डाउट क्लियर हो गए, कोई वीडियो किसी चीज की आपको जरूरत नहीं होगी। तो अगर अच्छा लगा, समझ में आया, तो फिर आप एक लाइक सब्सक्राइब सब दबा दीजिएगा बटन। और NPS में तो देख ही रहे हैं आप करोड़पति भी बनेंगे, लेकिन बेशक उस अमाउंट का उस टाइम इतना वैल्यू नहीं होगा, लेकिन इससे तो कहीं अच्छा होगा। तो मिलते रहेंगे दोस्तों।